Hello friends, Namita's Creative channel में आप सभी को स्वागत है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए plastic bori का reuse कर रहे हूँ, जो राइस आता है। आपके पास भी बहुत सारी ऐसे ही बोरी होगी तो आप भी ऐसे ही इस्तेमाल कीजिए। देखिए, मैं उसका मेजर करके अभी दोनों साइड से कट कर रही हूँ। कट करने के बाद मैं आपको बताती हूँ उसका फाइनल मेजर। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं पूरे मैं साइड में भी थोड़ा सा कट कर रही हूँ। अभी देखिए स्क्रीन पर 23 इंटू एटीन इंच का देखिए अभी मैं दो पीस और ली हूँ हैंडल के लिए, थ्री इंटू फिफ्टीन इंच का। बीच में राइस बैग का एक पीस रख के दोनों साइड से सिलाई करेंगे। तो देखिए हमारा हैंडल तैयार हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, मेन पीस की राइस बोरी में सिक्स इंच में मार्क कर देंगे दोनों साइड से। अब हैंडल को अटैच करेंगे। मैं अभी पिन लगा रही हूँ, बाद में सिलाई करूँगी। देखिए पिन लगा रही हूँ, दूसरे साइड भी वैसे ही करना है। देखिए मैं अभी दूसरे साइड में भी कर रही हूँ, सिक्स इंच में मार्क कर रही हूँ दोनों साइड से। अभी हैंडल को इधर से अटैच करेंगे। देखिए मैं पिन लगा रही हूँ। अभी हमें हैंडल अटैच होने के बाद देखिए अभी आपके पास भी ऐसे ही shopping bag पड़ी होगी। तो देखिए अभी मैं एक पीस ले रही हूँ एट इंटू एट इंच का। अभी हम एक्स्ट्रा को कट कर देंगे और दोनों को अलग कर देंगे। देखिए अलग करने के बाद अभी हम क्या करेंगे, देखिए बीच से सेंटर मार्क निकाल देंगे। मैं मार्क कर रही हूँ, उसके नीचे थ्री इंच में मार्क कर दूँगी। देखिए मार्क करने के बाद अभी हम ये ऊपर के साइड से फोल्ड करके तीनों ओर से सिलाई करेंगे। दोनों पीस अटैच करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। इधर से भी बीच में फोल्ड करके नीचे से थ्री इंच में मार्क कर देंगे और पॉकेट को अटैच कर देंगे। देखिए सिलाई करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए हमारा सिलाई हो चुकी है, पकड़ बन गया है। अभी हम हैंडल को बीच में रख के और एक पीस उल्टा रख के, मेन फैब्रिक को उल्टा रख के दोनों साइड से सिलाई करेंगे। मैं अभी पिन कर रही हूँ। आपके पास पिन नहीं है तो सेफ्टी पिन भी लगा सकते हैं। दोनों साइड से कर रही हूँ। अभी मैं सिला के आपको दिखाती हूँ। सिलाई हो चुकी है। अभी हम इधर से सीधा कर देंगे। सीधा करने के बाद दोनों साइड से स्टॉप स्टिच कर देंगे। देखिए अच्छे तरह सेट करके अभी हम ऊपर एक एक सिलाई करेंगे। देखिए
Mamu,
दोनों साइड से सिलाई करेंगे।
mamu,
देखिए सिलाई करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। सिलाई हो चुकी है। अभी देखिए कितना बड़ा साइज का बन गया है। अब दोनों साइड से सिलाई करेंगे और नीचे के साइड से हम मार्क करके देखिए इधर से ढाई इंच का लेंगे, टू पॉइंट फाइव इंच का, तो ऊपर से लेंगे थ्री इंच का। अभी हम कट करेंगे दोनों साइड से। देखिए कट करने के बाद देखिए दोनों साइड से कट करेंगे। देखिए सेम मेजर में कट करेंगे। कट करने बाद दोनों को मिलाकर हम अभी सिलाई करेंगे। देखिए इधर से सिलाई और दूसरे साइड भी सिलाई। सिलाई करके मैं दिखाती हूँ। सिलाई करने के बाद अभी हम इसमें एक पाइपिंग दे देंगे ताकि राइस बैग दिखाई ना दे और भी सुंदर दिखे। दोनों साइड से अटैच करने के बाद मैं आपको बताती हूँ। देखिए अटैच हो गया है। अभी मैं सीधा करके आपको बताती हूँ। सीधा करने के बाद अभी हम साइडों से मार करके सिलाई करेंगे। इधर से मैं मार करके अभी कोनों से मिलाकर सिलाई करेंगे चारों ओर से। इधर सिलाई एक सिलाई, इधर भी एक सिलाई, इधर भी एक सिलाई। देखिए पूरा सिलाई हो जाने के बाद पूरा हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें वेलक्रो का अटैच करेंगे। देखिए मैं पिन लगा चुकी हूँ दोनों साइड से। अभी मैं सिलाकर आपको दिखाती हूँ। तो फ्रेंड देखिए कितना सुंदर दिख रहा है बैग। आपको वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। बाय।